आज मैं बहुत ही टेस्टी आलू और गोभी का सब्ज़ी बना रही हूँ। ठंड के मौसम में बहुत सारा ताज़े ताज़े ठेले पे सब्ज़ियाँ मिलते रहती हैं। तो सबसे पहले मैं सीम को दोनों किनारे को तोड़ लेती हूँ। तोड़कर मैं इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेती हूँ। अब मैं अंदर देख लेती हूँ कि ये सड़ा हुआ है या नहीं। ये बहुत ही अच्छा सीम है और बहुत ही ताज़ा सीम है। आलू, टमाटर, धनिया पत्ता, मिर्च और प्याज को काट कर रख ली हूँ।
मैं सारे सब्ज़ी को काट कर रख ली हूँ। मैं चलती हूँ, कढ़ाई को गर्म कर लेती हूँ। तेल को हम गर्म कर लिए हैं, इसमें मैं गोभी को डाल देती हूँ। सीम, आलू, गोभी को डालकर मैं इसे अच्छे से लाल होने तक भून लेती हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालकर ऐसे भून लेती हूँ। मैं नमक को डाल दी हूँ, ऐसे लाल होने तक इसे मैं अच्छे से भून लेती हूँ। अब जितना ही हरा सब्ज़ी को आप भूनेंगे, आपका सब्ज़ी उतना ही टेस्टी बनेगा और इसे भून कर मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा तेल को डाल देती हूँ। तेल डालकर इसमें जीरा मिर्च को पका लेती हूँ। जीरा मिर्च को मैं लाल होने तक इसे पका लेती हूँ। अब मैं इसमें प्याज को डाल देती हूँ। प्याज डालकर मिर्च, जीरा, प्याज को मैं इसे लाल होने तक इसे मैं भून लेती हूँ। प्याज को हम लाल होने तक भून लिए हैं। अब मैं इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देती हूँ। एक से दो चम्मच मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ और मैं सारे मसाला को इसमें डाल देती हूँ। धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और गोल मिर्च, जीरा का पाउडर डालकर मैं इसे भून लेती हूँ। मैं सारे मसाला को डाल दी हूँ, ऐसे मैं भून लेती हूँ। आप मसाला को अच्छे से इसे भून लें। मैं इसमें थोड़ा सा पानी को डाल देती हूँ। पानी डालकर अब मसाला को मैं भून लेती हूँ। आप मसाला को जितना ही अच्छे से भूनेंगे, आपका सब्ज़ी उतना ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो मैं मसाला को भून लेती हूँ और मैं इसमें टमाटर को डाल देती हूँ। टमाटर डालकर और मसाला को मैं पाँच मिनट तक इसे भून लेती हूँ। आप मसाला को अच्छे से, जब तक मसाला हमारा तेल ना छोड़ दे तब तक आप मसाला को अच्छे से भूनते रहें। तो मैं मसाला को अच्छे से भून ली हूँ और मैं इसमें सारे सब्ज़ी को डाल देती हूँ। सारे सब्ज़ी डालकर और इसे पाँच मिनट तक मैं इसे भून लेती हूँ। इस तरह का आप सब्ज़ी बनाएँगे तो आपका सब्ज़ी जो है ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो मैं सब्ज़ी को थोड़ी देर इसे और भून लेती हूँ। अब भून कर इसमें मैं पानी को डाल देती हूँ। तो मैं मसाला को अच्छे से और सब्ज़ी को भून ली हूँ। अब मैं इसमें पानी को डाल देती हूँ। आप पानी को अपना सब्ज़ी के अनुसार आप डाल सकते हैं। मैं एक गिलास पानी को डाल दी हूँ, ऐसे ढक कर थोड़ी देर पका लेती हूँ। तो हमारा बहुत ही टेस्टी आलू गोभी सीम का सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मैं मिलती हूँ आप सभी से कल नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें, हँसते रहें और मुस्कुराते रहें।